प्रश्न तेरह, सरलतम रूप में मान लिखें। प्रश्न तेरह का तीन अभी हल करेंगे, जो कि है कॉट पचास डिग्री, कॉट पचास डिग्री बटा टेन चालीस डिग्री, कॉट पचास डिग्री बटा टेन चालीस डिग्री। तो इसका सरलतम रूप में मान लिखना है, तो हम इसको लिख लेंगे कॉट पचास डिग्री बटा टेन, अब टेन चालीस डिग्री को हम लिख सकते हैं नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री, क्योंकि नब्बे में से पचास घटाने में क्या आता है चालीस, तो टेन चालीस डिग्री को हम टेन नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री लिख सकते हैं। तो इस तरह क्यों लिखेंगे, क्योंकि टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा के सूत्र पे बैठाने के लिए इस तरह लिखेंगे। तो टेन चालीस डिग्री को हम लिख लेंगे टेन नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री। तो दोनों में से किसी को भी आप बदल सकते हैं, या तो कॉट पचास डिग्री को कॉट नब्बे माइनस चालीस डिग्री लिख सकते हैं, या टेन चालीस डिग्री को टेन नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री लिख सकते हैं। तो किसी को भी, दोनों में से किसी को भी बदल सकते हैं। तो ये हो जाएगा कॉट पचास डिग्री बटा अब टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है कॉट थीटा। तो टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा के जगह पे पचास डिग्री है तो लिख देंगे कॉट थीटा, यानी कॉट टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा। तो थीटा के जगह पे क्या है पचास डिग्री, तो कॉट पचास डिग्री लिख देंगे, यानी टेन नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री बराबर हो जाएगा कॉट पचास डिग्री। तो इस तरह पहले हम इसको बदल लेंगे। अब देखिए कॉट पचास डिग्री से कॉट पचास डिग्री को काट देंगे, क्या आएगा, कुछ नहीं बचा तो एक लिख लेंगे, यानी इसका सरलतम रूप में मान क्या हो जाएगा एक। तो कॉट पचास डिग्री बटा टेन चालीस डिग्री बराबर हो जाएगा एक। क्यों होगा ऐसा, क्योंकि कॉट पचास डिग्री और टेन चालीस डिग्री दोनों बराबर होता है। कॉट कॉट पचास डिग्री का मान और टेन चालीस डिग्री का मान क्या होता है बराबर। तो इस तरह से इसको बदल करके इसको हल करेंगे। अब प्रश्न चार, तो प्रश्न चार में है दो साइन दो साइन बीस डिग्री बटा तीन कॉस सत्तर डिग्री, दो साइन बीस डिग्री बटा तीन कॉस सत्तर डिग्री। तो इसमें भी देखिए साइन बीस डिग्री को कॉस में बदल दें या कॉस कॉस सत्तर डिग्री को साइन में बदल दें, किसी को एक को बदलेंगे तो लिखेंगे यहाँ पे दो साइन बीस डिग्री बटा तीन कॉस, अब कॉस सत्तर डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस नब्बे डिग्री माइनस बीस डिग्री। कॉस सत्तर डिग्री को हम लिख सकते हैं कॉस नब्बे डिग्री माइनस बीस डिग्री, क्योंकि नब्बे में से बीस घटाने पे क्या आता है सत्तर, तो इस तरह लिख लेंगे। इस तरह क्यों लिखेंगे, क्योंकि कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा के सूत्र पे इसको लाने के लिए इस तरह हम लिखेंगे। तो ये हो जाएगा दो साइन बीस डिग्री बटा, अब यहाँ पे देखिए तीन तीन लिख देंगे। अब कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है। तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा की जगह पे बीस डिग्री है, तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर हो जाएगा साइन थीटा, यानी साइन बीस डिग्री, साइन बीस डिग्री। तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस बीस डिग्री बराबर हो जाएगा साइन बीस डिग्री, यानी कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। तो साइन बीस डिग्री देखिए ऊपर भी है, तो साइन बीस डिग्री से साइन बीस डिग्री को काट देंगे, क्या आया, तो बच गया दो बटा तीन, यानी इसका उत्तर हो गया दो बटा तीन। तो दो साइन बीस डिग्री बटा तीन कॉस सत्तर डिग्री का मान कितना हो जाएगा दो बटा तीन, क्योंकि साइन बीस डिग्री का मान और कॉस सत्तर डिग्री का मान बराबर होता है। तो इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे। पांचवा, रूट फाइव गुना कॉसेक ती उनचालीस डिग्री बटा सेक इक्यावन डिग्री। तो रूट फाइव गुना कॉसेक उनचालीस डिग्री बटा सेक इक्यावन डिग्री है, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे रूट फाइव गुना, अब देखिए कॉसेक उनचालीस डिग्री को सेक में बदल लें या सेक इक्यावन डिग्री को कॉसेक में बदल लें, किसी को भी हम बदल सकते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पे कॉसेक उनचालीस डिग्री बटा सेक इक्यावन डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, सेक इक्यावन डिग्री को हम लिख सकते हैं नब्बे डिग्री माइनस, तो नब्बे में से कितना घटाएंगे कि इक्यावन डिग्री आ जाएगा, तो नब्बे में से इक्यावन घटाते हैं तो दस में से, देखिए दस में से यानी शून्य में से एक, यानी दस में से एक गया नौ, ये हो गया आठ, आठ में से पाँच घटाएंगे तो तीन, यानी नब्बे में से उनचालीस डिग्री को घटाएंगे तो क्या आ जाएगा इक्यावन डिग्री। तो सेक इक्यावन डिग्री को हम लिख सकते हैं नब्बे डिग्री माइनस उनचालीस डिग्री, क्योंकि नब्बे में से उनचालीस घटाने पे इक्यावन आता है। तो हम लिख लेंगे यहाँ पे रूट फाइव गुना कॉसेक, रूट फाइव गुना कॉसेक उनचालीस डिग्री बटा, अब सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा, देखिए सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा के सूत्र पे आ गया है, तो सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है कॉसेक थीटा। सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉसेक थीटा। तो हम लिख लेंगे यहाँ पे सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कॉसेक थीटा, थीटा की जगह पे क्या है उनचालीस डिग्री, तो लिख लेंगे यहाँ पे उनचालीस डिग्री। अब कॉसेक उनचालीस डिग्री ऊपर भी है और नीचे भी, तो इसको हम इस तरह से काट लेंगे, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा रूट पाँच, यानी इसका सरलतम रूप में मान क्या हो जाएगा रूट पाँच। तो रूट पाँच गुना कॉसेक उनचालीस डिग्री बटा सेक इक्यावन डिग्री का मान हो जाएगा रूट पाँच, क्योंकि कॉसेक उनचालीस डिग्री का मान और सेक इक्यावन डिग्री का मान दोनों बराबर होता है। तो देखिए इसको काट लें तो यहाँ पे क्या बचा, एक बचा, तो रूट पाँच गुना एक, इसको काट कॉसेक उनचालीस डिग्री बटा कॉसेक उनचालीस डिग्री तो एक आ जाएगा। कॉसेक उनचालीस डिग्री बटा कॉसेक उनचालीस डिग्री क्या आ गया एक, तो रूट पाँच गुना एक यानी रूट पाँच इसका उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न छठा, तो छठा प्रश्न है साइन दस डिग्री बटा कॉस अस्सी डिग्री, साइन दस डिग्री बटा कॉस अस्सी डिग्री। तो या तो साइन को कॉस में बदल लें या कॉस को साइन में बदल लें, किसी को भी हम बदल सकते हैं, ठीक है। तो हम कॉस अस्सी डिग्री को साइन में बदल लेंगे, तो साइन दस डिग्री को साइन दस डिग्री ही लिख लेंगे, और कॉस अस्सी डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस अस्सी डिग्री को हम लिख सकते हैं नब्बे डिग्री माइनस नब्बे डिग्री माइनस, अब देखिए नब्बे में से अस्सी घटाएंगे तो दस होगा, ठीक है, तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा के सूत्र पे लाने के लिए हम इस तरह लिखे हैं, क्योंकि नब्बे में से दस घटाएंगे तो अस्सी आ जाएगा, यानी कॉस अस्सी डिग्री को हम लिख सकते हैं कॉस नब्बे डिग्री माइनस दस डिग्री। तो, तो इसको हम लिख लेंगे साइन दस डिग्री बटा, अब कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर लिख देंगे साइन थीटा। तो थीटा की जगह पे क्या है, दस डिग्री है, तो हम लिख देंगे साइन दस डिग्री, यानी कॉस नब्बे डिग्री माइनस दस डिग्री बराबर लिख देंगे साइन दस डिग्री। अब देखिए साइन दस डिग्री से साइन दस डिग्री को काट लेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा एक। इसका उत्तर क्या आ जाएगा, एक। तो इसका मतलब हुआ कि साइन दस डिग्री और कॉस अस्सी डिग्री का मान क्या होता है, दोनों का बराबर होता है, यानी साइन दस डिग्री बराबर कॉस अस्सी डिग्री। ठीक है, यानी साइन दस डिग्री का मान और कॉस अस्सी डिग्री का मान क्या होता है, बराबर। तो इस तरह हम इसको हल कर लेंगे।